Spoon with book में आप सबी का स्वागत है सो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ मेरे दिवाली पूचा का और डेकोरेशन का एक छोटा सा वीडियो होप सो आप सबी को अच्छा लगेगा ये यहाँ पर ममी आम के पतों से और फोलो से डेकोरेट अर्टिकल तयार कर रहे हैं आम के पतों को हिंदु धर्म में बहुती शुप माना जाता है तो इसलिए हमने सुचा इस बाड दिवाली पूचिल पे हम आम के पतों का Decorative आर्टिकल तयार करेंगे आप देख सकते हैं ममी इसे किस तरह से पैयार कर रहे हैं अब ममी इन पत्तों की बीचों बीच एक फूल सुई धवा की मदद से अच्छी तरह से अच्छ कर देंगे आप देख सकते हैं यह बन के तयार है और कितना सुदर दिख रहा है यहां ममी ने बहुत सारे बना के रख लिये हैं इसे मैंने घर के में दरवाजे पे इस तरह से अच्छी तरह से सजा लिया है डबल साइड टीक की मदद से और यहां पे दीदी रंगोली बना रहे हैं यह पूरी तरह से कंप्टीर हो जाएगा फिर मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से दिख रहा है हम सब तयार हो गए हैं और पूजा करना शुरू कर दिया है हमने सबसे पहले हम लक्षमी जी और जनीज शी को स्तान करवा रहे हैं मैं प्रात्ना कर रही हूँ मेरे घर की सुक सम्मित्री के लिए अब हम सब मिलके आरती करेंगे लक्षमी जी की झाल मोद बेंटना झाल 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 सबस्ब 22 झाल झाल यहां आयम में मेरे शर्म बचाया है और फूजा अब हमारी समाप्त हो चुकी है अब मैं आपको हमारे घर का टैकुरेशन दिखाती हूँ यह रंगुली है जो कम्प्रीट्ली तयार हो चुकी है यहां साइट में हमने थोड़ा सा रंगुली निकाला है दिये जलाए है यहां से फ्लावर से थोड़ा डेकुरेशन किया है हमने यहां करके अंदर भी हमने थोड़ा सा फ्लावर और दियों से डेकुरेशन किया है यह छोड़ा से फ्लावर से रखके उपर से एक वैक्स केंडल रखके डेकुरेशन किया है हुपसव आप सभी को यह डेकुरेशन और पूजा विधान अच्छा लगा हो मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अबते साथ बैल आइकन को सरूर क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे चैनल के अपकमिन वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलें तक्यू